Xiaomi की तरफ से Mi 12 सीरीज का ऑफिशियल रूमर्स स्पेक्स लीक हो चुका है, जो कि Mi 11 सीरीज का एक सक्सेसर स्मार्टफोन होने वाला है Mi 12X। तो Mi 12X एक बजट के लिए स्मार्टफोन होने वाला है और Mi 11 सीरीज से काफी चीजें अपग्रेड किया गया है Mi 12 सीरीज में। तो अगर आप यहाँ Mi 12 का वेट कर रहे हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Mi 12X में कौन सा डिस्प्ले दिया जाएगा, डिस्प्ले साइज क्या होगा, कौन सा परफॉर्मेंस दिया जाएगा, इसके अलावा कैमरा सेटअप क्या होगा, कौन सा बैटरी दिया जाएगा, चार्जर सपोर्ट क्या होगा और Mi 12 सीरीज को कब तक इंडिया में लॉन्च किया जाएगा और Mi 12 सीरीज का प्राइस क्या होने वाला इंडिया में। सो हे गाइस, मैं हूं मंजर और आप सभी का Tech Manjar यूट्यूब चैनल में हमेशा की तरह बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनती है तो उसके लाइक तो बनता ही है। तो अगर हम यहाँ बात करें Mi 12 सीरीज की, तो Mi 12 सीरीज पहले चाइना में लॉन्च कर दिया जाएगा, फिर इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो यहाँ कुछ चीजें सही भी हो सकती है, कुछ गलत भी हो सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ डिस्प्ले की। तो Mi 12X में 6.28 इंच का full HD plus super AMOLED display दिया जाएगा, साथ में HDR10 का सपोर्ट होगा और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश डिस्प्ले होगा, साथ में अंदर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया जाएगा और बैक साइड में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास भी दिया जाएगा। तो अदरवाइज यहाँ डिस्प्ले के मामले में सही है। साथ में अगर बात करें हम यहाँ परफॉर्मेंस की, तो Mi 12X में Qualcomm का जो लेटेस्ट चिपसेट है जो कि काफी पॉपुलर है वो मिलने वाला है, Qualcomm Snapdragon 870 जो कि फाइव सेवन नैनोमीटर पे बेस्ड है और ये चिपसेट जो है हाई ग्राफिक है। तो अगर आप कोई भी गेम्स खेलते हैं तो कोई भी हैंग या फिर लेक इशू नहीं देखने को मिलने वाला है, काफी स्मूथली आप किसी भी गेम्स को खेल सकते हैं। साथ में अगर बात करें हम यहाँ कैमरा सेटअप की, तो Mi 12X में फर्स्ट जो कैमरा होगा वो 15 मेगापिक्सल का दिया जाएगा जिसमें सोनी सेंसर होगा और नेक्स्ट जो होगा 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, third होगा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर या फिर मैक्रो लेंस भी हो सकता है और इसमें सोनी सेंसर भी दिया जा सकता है या फिर OIS का भी सपोर्ट मिल सकता है। तो अगर हम यहाँ बात करें इसकी बैटरी इमेज की, तो यहाँ आपको 5000 बैटरी इमेज दिया जाएगा, साथ में 67 वाट का फास्ट चार्जर सपोर्ट और यूएसबी जो है सॉरी यूएसबी केबल दिया जाएगा 3.5 mm जैक के साथ। अगर हम यहाँ बात करें इसकी वेरिएंट की, तो इंडिया में इसका दो वेरिएंट मिलने वाला है Mi 12X में। फर्स्ट जो वेरिएंट होगा six G B RAM one twenty eight G B internal storage और जो दूसरा वेरिएंट होगा eight G B RAM one twenty eight G B internal storage, साथ में L P D D R four X RAM U F S D two point two का मिलने वाला है। अगर हम यहाँ बात करें मी जो है Mi 12X की लॉन्च डेट की इंडिया में, तो अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन लास्ट दिसंबर तक इंडिया में फाइनली Mi 12 सीरीज को लॉन्च कर दिया जाएगा। अगर हम बात करें इसकी प्राइस पॉइंट की तो Mi 12X का प्राइस इंडिया में 25,000 से 30,000 ही हो सकता है, क्योंकि एक बजट के लिए स्मार्टफोन होने वाला है, तो यहाँ कुछ ज़्यादा इसका प्राइस नहीं होने वाला है। यहाँ जैसे Realme GT का प्राइस है उसका सिमिलर ही होने वाला है, क्योंकि ये 11 सीरीज का एक सक्सेसर स्मार्टफोन होने वाला है। तो इसके हिसाब से यहाँ परफॉर्मेंस में, डिस्प्ले में और बैटरी कैमरा सेटअप में अपग्रेड है, लेकिन प्राइस के हिसाब से ये फ़ोन सही है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों साथ शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा, या फिर Mi 12 सीरीज से कोई भी रिलेटेड क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं, जरूर मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं Next video में, तब तक के लिए बाय बाय।